मेरे पहरे देश्वाजियों, अभी कुछ दिन पहले मैंने अरुनाचल प्रदेश के सियांग जिले में जोर सिंग गाउं की एक खबर देखी। ये खबर एक ऐसे बड़लाव के बारे में थी जिसका इंतजार इस गाउं के लोगों को कई वर्सों से था। दरसल जोर सिंग गाउं में इसी महेने स्वतंतरता दिवस के दीन से 4G इंटरनेट की सेवाएं शुरू हो गई हैं। जैसे पहले कभी गाउं में बिजली पहुँचने पर लोग खुश होते थे, अब नए भारत में बैसी ही खुशी 4G पहुँचने पर होती हैं। अरुनाचल और नौर्थ इसके दूर सुदूर इलाकों में 4G के तोर पर एक नया सुर्यवदय हुआ है। इंटरनेट कनेक्टिविटी एक नया सभेरा लेकर आई हैं। जो सुविधाएं कभी सिर्फ बड़े शहरों में होती थी, वो डिजिटल इंडिया ने गाउं गाउं में पहुचा दी है। इस वज़े से देश में नए डिजिटल एंटर्परिनर पैदा हो रहे हैं। राजस्तान के अजमेर जिले के सेठा सी रावज जी दरजी ओनलाइन इस्टोर चलाते हैं। आप सोचेंगे ये क्या काम हुआ। दरजी ओनलाइन दरसल सेठा सी रावत कोविड के पहले टेलरिंग का काम करते थे। कोविड आया तो रावज जी ने इस चुनोटी को मुश्किल नहीं बल्कि आउसर के रूप में लिया। उन्होंने कॉमन सर्विस सेंटर यानी CSC e-store जोइन किया और ओनलाइन कामकार शुरू किया। उन्होंने देखा कि ग्राहक बड़ी संख्या में मास्का ओडर दे रहे हैं। उन्होंने कुछ महिलाओं को काम पर रखा और मास्क बनवाने लगे। इसके बाद उन्होंने दरजी ओनलाइन नाम से अपना ओनलाइन स्टोर शुरू कर दिया। जिसमें और भी कही तरह से कपड़े वो बना कर बेचने लगे। आज डिजिटल इंडिया की ताकत से सेठा सींजी का काम इतना बढ़ चुका है कि अब उन्हें पूरे देश से ओर्डर मिलते हैं। सेंकडो महिलाओं को उन्होंने अपने यहां रोजगार दे रखा है। डिजिटल इंडिया ने यूपी के उन्नाओं में रहने वाले ओम प्रकास सींजी को भी डिजिटल एंटरप्रिनर बना दिया है। उन्होंने अपने गाउं में एक हजार से ज़्यादा ब्राडबेन कनेक्शन सापित किया है। ओम प्रकास जी ने अपने कॉमन सर्विस सेंटर के आसपास निशुलक वाइफाई जोन का भी निर्मार किया है। जिससे जरुवतमन लोगों की बहुत मदद हो रही है। असपताल, तैसील आफिस और अंगनवाडी केंदरों तक ब्राडबेन कनेक्शन पहुचा रहे हैं और इसे रोजगार भी प्राप्त कर रहे हैं। कॉमन सर्विस सेंटर की तरह ही गवर्मेंट ए मार्केट प्लेस यानि जेम पोर्टर पर भी ऐसी कितनी सक्से स्टोरी देखने को मिल रही है। साथ्यों मुझे गाउं से ऐसे कितने ही संदेश मिलते हैं जो इंटरनेट की वजह से आये बढ़लाओं को मुझसे साजा करते हैं। इंटरनेट ने हमारे युवा साथ्यों की पढ़ाई और सिखने के तरीकों को ही बदल दिया है। जैसे कि यूपी की गुडियां से जब उन्नाव के अमोया गाउं में अपनी सफुरार आई तो उन्हें अपनी पढ़ाई की चिंता हुई। लेकिन भारत नेट ने उनकी इस चिंता का समधान कर दिया। गुडियां ने इंटरनेट के जर्गे अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ाया और अपना ग्रेजुएशन भी पूरा किया। गाउं गाउं में ऐसे कितने ही जीवन डिजिटल इंडिया भ्यान से नई शक्ति पा रहे हैं। आप मुझे गाउं के डिजिटल एंटर्परिनर के बारे में जादा से जादा लिख करके भेजें और उनकी सक्से स्टोरिज को सोचल मेडिया पर भी जरूर साजा करें।